हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। आज मैं आपको अगले 10 मिनट में एक ऐसा कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं जो आपके पूरे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री को स्ट्रांग बना सकता है। आप अक्सर ये भूल जाते हैं, याद नहीं रख पाते, या तो आपको क्लियर नहीं होता कि कौन सा लिगेंड स्ट्रांग फील्ड है, कौन सा वीक फील्ड है, कब स्ट्रांग फील्ड कहना है और कब नहीं कहना है। इसकी एक क्लियर लाइन आपके पास नहीं होती तो आपको दिक्कतें हो रही होती हैं। और आप अक्सर ये नहीं जान पाते कि कौन सा हमारा कॉम्प्लेक्स ऑक्टाहेड्रल है, कौन सा टेट्राहेड्रल है, कौन सा स्क्वायर प्लेनर है। अक्सर आप टेट्राहेड्रल एंड स्क्वायर प्लेनर में ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। ऑक्टाहेड्रल तो आप पहचान लेंगे कि वहां पे सिक्स लिगेंड्स मौजूद होंगे, या हम कहें कि कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो ऑक्टाहेड्रल पहचान में आता है। लेकिन अगर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो टेट्राहेड्रल भी पॉसिबल है और स्क्वायर प्लेनर भी पॉसिबल है। उस समय आपके लिए समस्या खड़ी होती है। अगले दस मिनट में समस्या खत्म होने वाली है। देखिएगा, आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। क्या लिखा गया भैया? लिखा गया ऑक्टाहेड्रल फील्ड। अच्छा जी, जो ऑक्टाहेड्रल है वहां पर क्या होगा? एक मेटल होगा और सिक्स लिगेंड्स मौजूद होंगे। तो इसको मैं एम एल सिक्स टाइप लिख सकता हूं क्या? यस सर, लिख सकते हैं। हमारा जो मेटल यहां पर है उसके पांच डी ऑर्बिटल अभी एक साथ हैं, सबकी एनर्जी बराबर है। क्या है? डिजनरेट डी ऑर्बिटल्स हमारे पास मौजूद हैं। जब लिगेंड्स इनकी तरफ अप्रोच करेंगे तो पहले इनकी थोड़ी एनर्जी बढ़ जाएगी और इसके बाद जब लिगेंड्स बहुत करीब आएंगे उस मेटल के तो ये स्प्लिट कर जाएगा T two G and E G में। ये बात हमने पढ़ी हुई है। तो यहां पर नीचे लिखा हमने टी टू जी और यहां पर आगे हम लिख रहे होंगे ई जी। ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट अगले पांच मिनट में मिलेगा, ठीक है जी। लेकिन अभी फिलहाल यहां पर देखें तो इस तरीके से हो जाएगा। यहां पर हमने ये जो गैप है उसको हम क्या कहते हैं? Crystal field splitting in octahedral field. यहां पर डेल not से इसको क्या करते हैं? डिनोट करते हैं। अगर ध्यान रखें, ये जो लिगेंड है वो लिगेंड अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा, ये जो लिगेंड हमने लिया अगर वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा, इसका मतलब हमारे मेटल से लिगेंड का जो फील्ड है वो बहुत अच्छे तरीके से स्ट्रांगली इंटरैक्ट करेगा, तो यहां पर स्प्लिटिंग ज्यादा होगी। अगर स्प्लिटिंग ज्यादा होगी तो वहां पर लिखा जाएगा कि del naught is greater than pairing energy. Pairing energy क्या होती है? वो एनर्जी जो रिक्वायर्ड है एक इलेक्ट्रॉन के साथ दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन को रखने के लिए। एक इलेक्ट्रॉन मान लीजिए हमारे पास ऑर्बिटल में पहले से प्रेजेंट है, लेकिन दूसरा इलेक्ट्रॉन यहां पर पेयरिंग करने आए तो भैया यहां पर रिपल्सन होगा, तो रिपल्सन को मिनिमाइज करने के लिए हम सामने से हम रिश्वत देते हैं एनर्जी के रूप में। तो जो एनर्जी अप्लाई की जाती है, दी जाती है पेयरिंग के लिए, उसको पेयरिंग एनर्जी कहते हैं। तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड में हम क्या बोलते हैं मेरे भाई? हम कहते हैं कि पेयरिंग एनर्जी से ज्यादा होता है डेल not, इसी वजह से इलेक्ट्रॉन जो है पेयरिंग करने का काम करेगा, है ना। अरे भैया दो काम है, या तो वो ऊपर चला जाते, जैसे मान लीजिए हमारे पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, मान लेते हैं एक कंडीशन लेते हैं कि यहां एम एल फोर में जो एम है वो डी फोर सिस्टम है। क्या है? डी फोर सिस्टम है। तो एक इलेक्ट्रॉन यहां आएगा, दूसरा यहां आएगा, तीसरा यहां आएगा। प्रश्न यह है कि चौथा मैं यहां रखूं या चौथा मैं यहां पेयरिंग कर दूं।
तो उसके लिए मैंने बताया कि ये गैप बहुत ज्यादा था, तो आप चौथे इलेक्ट्रॉन को यहां नहीं ले जाना चाहेंगे, बल्कि आप कहेंगे कि मैं पेयरिंग में जितना खर्चा होगा वो बर्दाश्त कर लूंगा, क्योंकि ये वाला खर्चा तो बड़ा है, डेल नॉट बड़ा है, इस वजह से पेयरिंग हो जाती है। तो इस कंडीशन में ये कहानी हुई। अगली चीज सुने, अगली चीज सुने मेरे भैया, यहां देखिएगा, अगर हमारा जो ये लिगेंड है वो वीक फील्ड लिगेंड है, वो हमारे मेटल के साथ अच्छे तरीके से इंटरैक्ट नहीं कर पा रहा है, या उसकी उतनी औकात नहीं है कि वो मेटल के टी टू जी और ई जी को बहुत ज्यादा स्प्लिट कर पाए, तो भैया जी इतना छोटा इससे स्प्लिटिंग होगा तो यहां पर क्या होगा मेरे भाई, यहां पर इस तरीके से बन जाएगा। यहां थोड़ा गड़बड़ हो गया, एक ज्यादा बन गया है ऊपर की तरफ, इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं, है ना। यहां पे आप क्या बोलेंगे, नीचे होता है टी टू जी, तो यहां पर हो जाएगा, एक मिनट, हाँ देखिएगा तीन यहां हो जाएगा और ऊपर की तरफ क्या रहेगा भैया, केवल दो रहेंगे, है ना, क्योंकि ईजी वाला पार्ट ऊपर होता है। तो आप लिखेंगे यहां पर ईजी और नीचे जो है वो है टी टू जी। इसमें कोई शक, कोई समस्या किसी को नहीं होनी चाहिए। अब की बार का जो ये डेल नॉट है देखने में ही छोटा लग रहा है, तो ये क्या है भैया, डेल नॉट क्या है, पेयरिंग एनर्जी से कम है। और ध्यान रखें जब पेयरिंग एनर्जी क्या होगी, ज्यादा होगी, तो भैया क्या तुम ऐसा इन्वेस्टमेंट करना चाहोगे? नहीं ना, ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहोगे तुम, तो आउटपुट ज्यादा चाहोगे। तो हुआ क्या, पेयरिंग एनर्जी ज्यादा हो गई, ये हो गया छोटा। अगर हमने चौथा इलेक्ट्रॉन भरना है तो हम कैसे लिखेंगे, एक दो तीन, तो चौथा इलेक्ट्रॉन हम ऊपर की तरफ ले जाएंगे, यहां पर पेयर नहीं कराएंगे, क्योंकि जब हम पेयर कराएंगे तो भैया पेयरिंग एनर्जी हमें ज्यादा देनी पड़ेगी, तो यह काम आप नहीं करना चाहोगे, इस वजह से उसको ऊपर रख दोगे। तो जो कम होता है उसके हिसाब से चलते हैं। तो डेल नॉट क्या है, पेयरिंग एनर्जी से कम है, इसका मतलब अब ऊपर जाना है। यहां डेल नॉट ज्यादा है तो ऊपर नहीं जाना है, नीचे ही पेयर करा लेना है। इतनी बेसिक बात शायद आपको आती होगी। अब मन में प्रश्न ये होता है कब वीक फील्ड लिगेंड है, कब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। अच्छा जी, इसी तरीके से टेट्राहेड्रल में अगर हम पढ़ें तो वहां पे हम पढ़ते हैं एम एल फोर टाइप में, और यहां पे स्प्लिटिंग कुछ इस तरीके से होती है कि नीचे वाला जो होता है वो क्या हो जाएगा भैया, ई टू हो जाएगा, और ऊपर वाला भैया टी टू हो जाएगा। क्लियर है जी? यस। अगर मान लीजिए कि यहां पर हम डी थ्री इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फिल करें तो हम कैसे करेंगे, ध्यान रखना यहां हमेशा जो ये ये गैप है, ये जो हमारा गैप है डेल टी का, ये जो हमारा गैप है डेल टी का, यहां पर हमेशा हमेशा ये बहुत बहुत कम होगा पेयरिंग एनर्जी से। यहां पे जो पेयरिंग एनर्जी लगती है वही एनर्जी पेयरिंग वाली यहां भी होती है, वही पेयरिंग एनर्जी यहां भी होती है, लेकिन ये गैप के बढ़ने घटने का कार्यक्रम है, यहां पे हमेशा ये बहुत ही छोटा रहता है। इसी वजह से मान लीजिए वन टू भरा, हमें तीन भरना तो तीसरा हमेशा यहां आएगा, कभी नीचे पेयरिंग नहीं होती है। टेट्राहेड्रल में तीसरा वाला हमेशा ऊपर की तरफ जाएगा। लेकिन प्रश्न यहां के लिए है ऑक्टाहेड्रल फील्ड के लिए कि कब स्ट्रांग फील्ड होगा कब वीक फील्ड होगा, उसके लिए एक स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बताई गई, तो इसको सिंपली हम ऐसे याद रखेंगे। देखिए भैया, हमने पीरियोडिक टेबल में देखा कार्बन आता है, कार्बन के बाद नाइट्रोजन होता है, इसके बाद क्या होता है ऑक्सीजन होता है, इसके बाद फ्लोरीन होता है। ठीक है जी, तो यहां पर देखें कुछ ऐसा होगा, देखिएगा इसी का उल्टा करिएगा, पहले हो जाएगा फ्लोरीन डोनर्स, ठीक है जी, या इसको बोलो हेलोजन डोनर्स क्योंकि हेलोजन का पार्ट है, फिर आएगा ऑक्सीजन डोनर, फिर आएगा नाइट्रोजन डोनर और बाद में आएगा कार्बन डोनर्स। ये कार्बन डोनर्स वगैरह क्या बताए जा रहे हैं, लिगेंड के रूप में बताए जा रहे हैं। यहां पर सबसे ज्यादा डेल नॉट वैल्यू आती है कार्बन डोनर्स में, अभी पहचानना सिखा रहे हैं, फिलहाल इतनी बात समझ में आ गई है क्या। तो यहां पर देखिए, यहां पर अगर मैं डेल नॉट की बात करूं तो कार्बन सबसे ज्यादा, फिर नाइट्रोजन डोनर, फिर ऑक्सीजन डोनर, फिर फ्लोरीन, क्लोरीन, इसके बाद ब्रोमीन और इसके बाद आयोडीन। क्लियर बात? चलिए एग्जांपल के तौर पे आपके सामने ये प्रस्तुत कर देता हूं पूरा का पूरा। यहां पर देखें, ये भैया लोग कार्बन डोनर्स हैं, ये लोग कार्बन डोनर्स हैं। यहां से आगे देखिए ये सारे के सारे नाइट्रोजन डोनर्स हैं। इसके बाद देखें ये तीनों जो यहां पर लिखे गए ये ऑक्सीजन डोनर्स हैं। और इसके बाद देखिए fluorine, chlorine, bromine and iodine. लेकिन सल्फर के दो लोग होते हैं जो फ्लोरीन से पीछे होते हैं। इतनी बात याद करके काम बन जाता है पेपर में, यहां तक का ही अब तक देखा गया है। इतनी बात ठीक है। अब आते हैं असली ब्रह्मास्त्र पे। तो मैं यहां पर लिख रहा हूं ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट। ज्वाला ओपी कॉन्सेप्ट जो बताऊंगा उसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, बहुत अच्छे तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। क्या है भैया सुनिएगा, अगर आपका मेटल, ध्यान दें, अगर मान लीजिए हमें लिख करके दिया गया एम एल सिक्स टाइप का कोई कॉम्प्लेक्स दिया गया, तो जो हमारा एम दिया गया वो अगर एम थ्री डी सीरीज का है, ध्यान रखना ये एम थ्री डी सीरीज का, इसका मतलब स्कैंडियम से लेकर के जिंक तक का कोई भी अगर मेटल है तो वहां पर, और उस मेटल पर क्या है, इस मेटल पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो ध्यान रखना सिर्फ कार्बन डोनर जो होगा वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करेगा। जो कार्बन डोनर होगा सिर्फ वही स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करेगा। कार्बन के बाद यहां से लेकर के यहां पीछे तक, और मेटल का जब प्लस टू है तो उस समय वो वीक फील्ड लिगेंड की तरह काम करेगा। जितना आपने पढ़ा है जाके चेक कर लेना। अगला देखो, अगर हमारा ये मेटल थ्री डी सीरीज का है और उस मेटल पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो भैया जी उसके लिए, उस कॉम्प्लेक्स के लिए कार्बन और नाइट्रोजन दोनों के डोनर्स, मतलब यहां से लेकर के यहां तक इतने जो हैं स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह काम करेंगे। बाकी के जो इसके पीछे आते हैं वो वीक फील्ड लिगेंड की तरह काम करेंगे। यहां से यहां तक के सारे लोग metal plus three three D series में होने पर क्या होगा भैया, वीक फील्ड लिगेंड की तरह होगा। लेकिन इससे आगे के हुए ये लोग तो भैया स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह काम करेंगे। अगला देखते हैं, अगर हमारा जो मेटल है वो भैया प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है और थ्री डी सीरीज का है, तो याद रखना सारे के सारे लिगेंड स्ट्रॉन्ग फील्ड होते हैं। यहां से चाहे जो ले लो, चाहे आप आयोडीन ही क्यों ना ले लो, अगर मेटल पे प्लस फोर है तो वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह एक्ट करेगा, बिहेव करेगा, कोई एक्सेप्शन नहीं मिलेगा। बहुत सावधानी से बता रहा हूं। अगली चीज जो एक्सेप्शन बन सकता था वो यहां पर ला दिया, तो ये भैया पॉइंट याद रखना है। क्या, अगर कोबाल्ट पे प्लस थ्री है तो oxygen donor, carbon donor, nitrogen donor, इन तीनों के डोनर्स ही कोबाल्ट थ्री प्लस के साथ स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करते हैं। क्या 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 बोला गया कि ये सारे के सारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करेंगे जितने भी हैं। यहां से देखो, यहां से लेकर के आगे तक कोबाल्ट थ्री प्लस के साथ, सिर्फ और सिर्फ कोबाल्ट थ्री प्लस, बाकी किसी के साथ नहीं, सिर्फ कोबाल्ट थ्री प्लस के साथ oxygen donor, carbon donor and nitrogen donors जो होंगे वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करेंगे। अगर यही कोबाल्ट की जगह पर क्रोमियम आ जाए, मैग्नीज आ जाए, तो उसके प्लस थ्री के लिए आप सिर्फ यही रूल लगाएंगे, है ना। मान लीजिए क्रोमियम प्लस थ्री है तो आप कहेंगे सिर्फ नाइट्रोजन और कार्बन डोनर ही स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ कोबाल्ट प्लस थ्री के लिए ये तीन के तीनों ही स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है। अगला चीज सुन लीजिए, अगर लिखा है यहां पर एम डैश एल सिक्स लिखा है और आपका जो एम है वो फोर डी सीरीज का है या फाइव डी सीरीज का है, ध्यान रखें थ्री डी तो जानते हैं स्कैंडियम से लेकर जिंक तक, तो उसके नीचे जो four D and five D series है अगर उनके मेटल्स हैं और उन मेटल्स पे चाहे प्लस टू हो, चाहे प्लस थ्री हो, चाहे प्लस फोर हो, उन सबके लिए all ligands are, all ligands are, all ligands are strong field, सारे के सारे स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे। यहां से चाहे जो लिगेंड ले लो, लेकिन कंडीशन यह है कि अब हमारा मेटल फोर डी या फाइव डी सीरीज का होना चाहिए, उस पर प्लस टू, प्लस थ्री या प्लस फोर में से कोई सा भी ऑक्सीडेशन स्टेट हो, सिर्फ इतने से सारा कार्यक्रम बन जाएगा जी, कोई दिक्कत कोई तकलीफ नहीं आएगी। अगली चीज है टेट्राहेड्रल एंड स्क्वायर प्लेनर। ये बात थोड़ा सा समझ लेते हैं मेरे भाई, ये तकलीफ देता है, कब टेट्राहेड्रल कब स्क्वायर प्लेनर, समझना ध्यान से, आपके सामने कुछ लोग प्रस्तुत किए जाएंगे। इसको कहते हैं डी लाइन, क्योंकि हम D zero, D one, D two, D three से लेकर के डी टेन तक जा रहे हैं, तो यहां याद रखेंगे कि डी जीरो से डी सेवन तक के लोग हमेशा हमेशा क्या बनाएंगे, टेट्राहेड्रल बनाएंगे जी। क्या बनाएंगे? टेट्राहेड्रल बनाएंगे। कोई शक कोई समस्या किसी को नहीं होनी चाहिए, टेट्राहेड्रल बनाएंगे। तो यहां तक के लोग हमेशा टेट्राहेड्रल होंगे और जो डी टेन की बिरादरी है वो भी हमेशा टेट्राहेड्रल बनाएगी। और टेट्राहेड्रल का मतलब है कि वहां पर हाइब्रिडाइजेशन sp3 होगा, हमेशा sp3 यहां पर भी होगा, यहां पर हमेशा sp3 hybridisation मिलेगा। तो क्या बोला जा रहा है, डी जीरो से डी सेवन तक। अरे भैया एक बात पता है ना कि एम एल फोर टाइप का होगा, तो इसके अंदर दो तरीका हो सकता है, या तो स्क्वायर प्लेनर हो सकता है कॉम्प्लेक्स, या तो टेट्राहेड्रल। अगर हमारा मेटल जो है डी जीरो से डी सेवन तक का कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने अंदर रखे या उसमें डी टेन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन आएगा और इसकी वजह से टेट्राहेड्रल शकल सूरत बोली जाएगी। तो एक एग्जाम्पल है जिंक टू प्लस का, जहां पे डी टेन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। उसी तरीके से एन आई सी ओ फोर में जब बनाओगे तो कैसे आता है, ऐसे आता है फोर एस टू, फिर लिखा जाता है थ्री डी एट। लेकिन आपको पता है कि जो हमारा एस ऑर्बिटल होता है वो हाइब्रिडाइजेशन के लिए बहुत जरूरी है, इस वजह से एस का इलेक्ट्रॉन भी हम इसमें ट्रांसफर करके इसको डी टेन टाइप का बोल रहे हैं, इसको भी डी टेन टाइप का बोल रहे हैं। तो निश्चित रूप से ये क्या होगा, ये भी एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन शो करेगा। एक बात ध्यान रखें, यहां पर देखें एम एन प्लस सेवन होगा, निकाल के चेक करें, एम एन प्लस सेवन का मतलब हुआ थ्री डी जीरो, यहां पर डी के अंदर कोई भी इलेक्ट्रॉन्स मौजूद नहीं होंगे, तो निश्चित रूप से यह भी टेट्राहेड्रल फैशन में ही आएगा। क्लियर बात समझ में आया? या सर, सर एक बात बताओ, इनका क्या, इनका क्या, इनके बारे में तो आपने बताया नहीं। तो देखो भैया यहां पर दोनों पॉसिबिलिटीज हैं, यहां पर दोनों पॉसिबिलिटीज हैं, यहां पर स्क्वायर प्लेनर भी हो सकते हैं और टेट्राहेड्रल भी हो सकते हैं। तो अब प्रश्न यह है कि कब क्या लिखेंगे, तो देखिए आपके सामने कोबाल्ट, यहां पे क्या लिखा है, कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में अगर ध्यान रखना, मैं इसके लिए पढ़ाने चल रहा हूं, मैं इसके लिए पढ़ाने चल रहा हूं, है ना, कि अगर डी एट और डी नाइन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ गया, अगर डी एट या डी नाइन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ गया और वहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, है ना, मतलब इस तरीके का एम एल फोर टाइप का है, और हमारा जो मेटल एम है, कृपया ध्यान दें, हमारा जो मेटल एम है वो थ्री डी सीरीज का है और उस मेटल पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो भैया अपनी स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को दो हिस्से में डिवाइड करिएगा। पहला हिस्सा है I negative to H two O. अगर हमारा ये जो लिगेंड एल है वो आई नेगेटिव से लेकर के एच टू ओ तक का है और वहां पर जो मेटल है वो थ्री डी सीरीज का है प्लस टू के अंदर, तो वहां पर हमेशा टेट्राहेड्रल बनेगा। क्या बनेगा? अरे बोलो भैया क्या बनेगा? टेट्राहेड्रल बनेगा। लेकिन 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 अगर हमारा जो ये एल है वो क्या है, एन एच थ्री से लेकर के सी ओ तक, एन एच थ्री से आगे ई एन है, ई एन के आगे सी एन नेगेटिव, इसके बाद सी ओ आता है, तो ये सारे के सारे लोग क्या बनाते हैं मेरे भाई, ये बनाते हैं स्क्वायर प्लेनर, ध्यान रखेंगे। तो यहां पर इस किनारे क्या लिखा गया, स्क्वायर प्लेनर, ठीक है जी। दोबारा बताता हूं, ये जो मेटल है उस पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है और वो जो मेटल है वो थ्री डी सीरीज का है और वहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डी एट या डी नाइन आ रहा है, तो निश्चित रूप से स्क्वायर प्लेनर होगा जब हमारा लिगेंड जो है N H three two C O होगा। एग्जाम्पल के तौर पर अभी देख लेंगे, देखिए एक एग्जाम्पल तो यही लिखा गया है, निकल टू प्लस मतलब D eight electronic configuration, E N देखो एन एच थ्री के बाद आता है, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जाके चेक करो तो यहां निश्चित रूप से स्क्वायर प्लेनर आएगा। लेकिन यहां पर N I C L four two negative check करके देखना, यहां पर क्या आएगा भैया, देखो आई नेगेटिव के बाद सी एल नेगेटिव आता है ना, याद नहीं आ रहा, हाँ तो याद रखिएगा भैया टेट्राहेड्रल होगा यहां पर। बाकी में देख लीजिए ये हमने लिख दिया है, ये देखो सबको चेक कर लेना घर पे बैठ के इत्मीनान से, ये सारे के सारे स्क्वायर प्लेनर होंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। All ligands of three D series plus four plus three में हो, चाहे फोर डी या फाइव डी का कोई हो, तो भैया जी ये सारे के सारे लोग स्क्वायर प्लेनर के अंदर आते हैं, ये सब के सब स्क्वायर प्लेनर के अंदर आते हैं। वैसे मैंने जितना इंपॉर्टेंट था आपके सामने प्रस्तुत कर दिया है, इससे ज्यादा बहुत जानने की जरूरत आपको नहीं पड़ती है, ठीक है जी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। और अगर आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की पूरी सीरीज को फॉलो करते हैं, प्लेलिस्ट को, आपको बहुत मजा आएगा, आनंद आएगा। Bye bye, take care, love you all.